मिटियों से समंदित कुछ जुड़े कोश्चन है आज आप से मैं सेरी करना चाहूंगा आज अपना चो छोड़ा सा टोपिक रहेगा मिर्दा मिर्दा को बोलते हैं और इससे जुड़े कुछ कोश्चन देखतें के एकजाम में जो महत्वून कोश्चन है वो देखेंगे मिर्दा से जुड़े कोश्चन क्या हैंगे सबसे पहले डोक्टर बैनेट के नाम से व्यक्ति हैं जिन्होंने मिर्दा पे काफी शोध किया था इन्होंने क्या बताया कि जो हमारी भूमी है इस जाता है मृधा के अध्यन को पेडॉलोजी कहा जता है एक हमारे मारे राजस्तान में आप जानते हो राजस्तान के चार भूतिक प्रदेश उनमें सबस्वी बड़ा वोतिक प्रदेश में अंद侈 वी उत्यपश्मी मृस्श लिये मिटी सरवाधिक पाई जाएगी बुरी रेतली मिटी आपर बलु मिटी सरवाधिक पाई जाती है रादस्तान में सरवाधिक सो मिटी पाई जाती है वह पाई जाएगी बलुई मिटी या बलु मिटी या डेजर्ट वाली मिटी या इसे मोलते हैं मुरुस्त लिया मिटी बोलत उस्वर मित्टी किसी भी भूमी के अंदर लवनता अधिक है उस कि अंदर शारिटा वह जधा है इसको कम करने के लिए जमीन मेश क्या डाला जाता है जिफसम इसके अंदर उत्तरदाई है जिफसम लवड़ता वैस्षारियता को कम करने में पूर्ण रूप से उत्तरदाई रहता है जिफसम एक परकार का खनीज है फिर और बात करें जो खारी मिट्टी के परदीश हमारे राजस्ताने बता दू मैं आपने ये बड़ा जोगरुफ्य में नेहडबुमी क्या वाता है नेहडबुमी देको नेहडबुमी के यह अपने बात कर ली जाए तो पर्मो कुरुफ से एक सथान आता है बललुतरा बाड मेर बालुतरा बाडमेर । बाडमेर खनीग Ci-क स़ांसूर और सांसूर कहाएंगा जालोर के अंदर आएगा तो इस प्रकार से ये नेहड बुमी का यहां इतना खारापन इतना ज़्यादा बुमी में लवणता है कि जो नदी बहेती है उस नदी का पानी ही सारा क्या हो जाता है खारा हो जाता है ये नेहड बुमी की सबसे बड़ी विशेशता रहती है और मापसे बात करना जाओ मिटी से जोड़ी बात है एक होता है अपरदन दो परकार से है एक होता है वायू परदन होता है और एक होता है अवनाली का परदन होता है अवनाली का परदन नदियों के अंदर होता है जिसे चंबल लदी राधस्तान में सरवादिक अवनाली का परदन करती है वायू परदन मुरुष्टलिय प्रदेश के अंदर सरवादिक होता है अब हमारे राजस्थान में समचें, उन्नीस पॉइंट समचेंगा लेकिन आप ध्यान को 20% राजस्थान की अंदर कैसी मिटी है, यहां पर बिलकुल अनुपज़ों मिटी राजस्थान में पाई जाती है, राजस्थान की सरवादिक वेर्थ भूमी वाला जिला, तलो हमारे राजस्थान की अंदर सरवादिक वेर्थ भूमी है, वो वेर्थ भूमी है जेसल मेर जिले की, राजस्थान की अंदर सरवादिक वेर्थ भूमी की जिले की मनी जाती है, जेसल मेर जिले की मनी जाएगी, राजस्थान की अंदर सरवादिक पठारी भूमी की शेतर की मनी ज प्रफी सोल्स नाम है इसके लावा बातिज़े अंटी और इन सेब्टी सोल्स आता है अपने पंचों के बारे में यह देखेंगे कि इन पंचों का मतलब क्या होता है क्या होता है इन सेब्टी सोल्स होता है क्या वर्टी सोल्स होता है और क्या एड़ो सोल्स होता है बस आप जादा मत याद करना सिर्फ इतना याद कर लो कि सुस्क मिट्टी कौन सी होती है जलोड मिट्टी कौन सी है काली मिट्टी कौन सी है बोरी और पिली मिटी कौन सी है इनको क्या कहा जाता है इतना अपने रसायन ने कत्वों के दार पे वर्गी करन कर पा रहे हैं तो अपने लिए ये प्रयाप्त है इसमें आपको कहीं भी किसी परकार की कोई दिक्कत नहीं रहेगे तो आप इसके इन रफ ध्यान रखोगे पहले कि ये पांच शब्द है कौन कौन से एक तो आजाएगा अपना एरिडो सॉल्स नमबर दो अपना आजाएगा इसके बाद में आजाएगा इल्थी सॉल्स इसके बाद में बात कर लेते हैं वर्टी सॉल्स वरटी सोल्स के बाद आपने बात कर लिए तो अपना आता है यहाँ पर इनसेप्टी सोल्स इसके बाद में आएगा एंटी सोल्स यह आपके 5 अलग अलग नाम होई एरिडो देख एक शब्ध है एरिड के नाम से से एरिड का मतलब होता है शूश्क तो आप सिद्धा यहां पर लगा दोगे एरिडो सोल्स का मतलब होता है सुश्क मिटी से समंद रहेगा एलफी सोल्स का मतलब रहेगा जलोड मिटी रहेगा रही बात वर्टी की वर्टी की बात की जाए तो इसका समंद आएगा काली मिटी इसके साथ कि एम भी जूलते हैं हció और इसके साथ भी कह सकते हैं अब बात इनसे सोल्स को पवी यह जो मिटी पाईजाती है इससमें को बोलते हैं इसको यह समूlt पांस नामों पांस नामों को पुरुन रुप से करोगे जैसे अब बात करतें पांस नामों कमाते अंदर रहेगा फिर आएगा एंटिस्थान का नाम है काजरी दूसरे संस्थान का नाम है आफरी दोनों के बारे बात करें इसकी स्थापना तोई थी काजरी संस्थान है मुख्या रूप से मुख्या लिया वहां आता है वह कहा आता है आपके लिए वेरी वेरी इंपर्ड़ेट है आफरी आफ्री की इती बात करें तो इसकी full form क्या बनेगी आफेरी इसका मतलब क्या होता है ARID A का मतलब हैगा ARID F का मतलब हैगा Forest R का मतलब हैगा Research और इसके बाद E का मतलब Institute इस परकार से ये आपकी full form ARID Forest Research Institute ARID ता है सुस्क, Forest ता है One सुस्क वन अनुसंधान केंदर बनेगा तो वो आपरी बन जाता है तो लोग हमारी राजस्तान की अंदर सुस्क वनों पे कोई भी शूद करना होता है कर ये करना होता है वो करता है आपरी संस्तान करता है इस बात के बारे में आप ध्यान रिखोगे हमारे राजस्तान के अलग-अलग चेतर की अलग-अलग बिसे इसता है हाडोती चेतर की जो मिटी है हाडोती चेतर की मिटी को माना गिया कि सरवादी की उपज़ाओ मिटी होती है कोई मिटी कोई भूमी है उस भूमी के अंदर कहते हैं कि अरवरता शमता कम हो गई है भूमी की अरवरता को बढ़ाने के लिए परियोग किया जाता है एक फसल जिसका नाम है उर्द उर्द फसल का परियोग किसलिए किया जाता है भूमी की अरवरता शमता को बढ़ाने के लि ये जो जिखनीज अड़ जाला जाता है उसको जिफसम कहा जाता है फिर से कुछ बातों को रिपीट कर रहा हूं जो अपने काम की बात है सबसे पहले डॉक्टर बिनेट ने इसके बारे में क्या अध्हन किया था? मिट्टि का क्लासिफिकेशन कर के बताया था? प्रदेश की मिट्टी आपको मैं बात और शांदार शी बात मिट्टी में दो विशेष्टा होती है चोटे कण की मिट्टी की मिट्टी का कण यदी बहुत ज्यादा बारिक है मिट्टी का कण यदी बहुत ज्यादा बारिक है और एक मिट्टी का कण है बहुत ज्यादा मोटा मोटी कण की मिट्टी में पानी सोखने की शम्ता ज्यादा होती है यह मिट्टी पानी सोखने के लिए उत्तरदाई मने जाती है जैसे आप बलूई मिट्टी में देखती हो इस इस मिटी की शम्ता होती है, कण मोटे होता है, उनकी मद्या स्पेस अधीक होता है मिटी कणों की बीत में, इसलिगे वो पानी को अंदर ऐड़ेस्ट कर लेते हैं. बारिक कन में क्या होगा कनों के अंदर सगनता बूछ जादा होती है स्पेस होता नहीं है पानी को एड़ेस्ट कर नहीं पाते है तो पानी को सोखे के नहीं पहली बात पानी को सोखे के नहीं है यदि वो मिटी पानी को सोख जाती है तो याद रखना कन बारिक होते हैं तो उसमें मिटी की अंदर आधरता भोत लंबे समय तक बनी रहती है मोटे कन वाली मिटी की अंदर आधरता लंबे समय तक नहीं बनी रहती फोर एक्जामपल बालू मिटी या बलू मिटी बोलते हैं इसमें कहां अधरता होती है कहां नमी होती है क्यों मोटे कन है और पानी जल्दी के सूप हो जाता है या एड़स्ट हो जाता है मोटे गणगी बात तो यह थी बारीकण में कै या तो पनी अंदर प्रियुश करेगा नहीं करेगा तो लंबे समय तक अपने आदरता को बनाए रखेगा इस प्रकार से विसेस्ता रखता है यह अच्छे एक बनास नदी बनास नदी के आसपास केते हैं बुरी बुरी मिट्ट रजस्तान के अंदर शिंसाई के लिए सब शेगरनी जला है तो दो मिट्टि मोट्ट में मिलना कोली रेगूड मिट्टी इस प्रकार से वर्गी करणा है वह आपने नेक्स पार्ट में कर लेंगे तो इसमें आपका इतना ही रहेगा धन्याबाद